हेलो फ्रेंट्स नमस्कार मैं मिलती हुझा आप सभी का स्वागत करता हूँ घ्यान निति के यूट्यूब क्लासेस में यहां मैं आपको बैंकिंग से रिलेटेड कौांट का कोर्स क्रैस कोर्स पढ़ा रहा था जिसमें कभी मैंने बहुत सारे चैप्टर्स खत्म कर दिया है पिछले क्लास में मैं प्रोफिट अन लौस आपके लिए स्कार्ट किया था जिसमें से कि हम MP, SP और CP इन सब चीज़ों क्राइबन, विक्राइबन और अंकित मूली के बारे हम पढ़े थे लाव और रहानी के बारे हम जाने थे कि उनके बीच का रिलेशन क्या होता है ठीक है और कुछ कुछ चीजे जो हैं हर तायप के क्योष्टन भी लेगी और कुछ कुछ कीज़ों को मैं दिर दुरै आके भी आपको बताऊंगा weekly video बड़ा अपो आपको मारे वीडियो अच्छा लिड़ बड़ा ठीक है, question क्या कहा रहा है, a trader कोई भी आपारी है, buy some goods for rupees, जेर सो, तो कहता है, वो जेर सो रुपे में कोई goods को खरीता, पहले ध्यान समझना, जेर सो रुपे में घर खरीता, if the overhead expenses be 12%, अब क्या किया कि इस पे 12%, वो overhead expense क्या, मतलब जेसे, कोई समान खरीते हैं, फिर उसकी मरमत करते हैं, उसको ठीक ठाक करते हैं, तो ठीक ठाक करने में, उसको 12%, उसको खर्च करना परा, clear हुआ, ठीक है, फिर क्या हुआ, of the cost, तो at what price should he be sold to earn 10%, तो कहरा 10% का मुनाफ़ा कमाने के लिए, उस इसको कितने में बेशना तो पहले हम आपको बताते हैं, line by line, ठीक है, अब आप एक बात मुझे, ये तो उसका CP, एक तरह से CP था, लेकिन CP एक नया CP बना उससे, ठीक है, नया CP किसे बना उसके लिए, जो बेचने के लिए जा रहा है, तो उस पे वो जितना खर्च किया थो, उसके according ना फाइदा चा अगा, खर्च का 12 Prozent, ठीक है? तो जितना खर्क है एक सका 12 percent, जारा खर्च किया है, या फिर आप कि लिए्क पचा सो पचास, इंडू, एक सो बाराः बड़े सो, फाइदा होता है, जो 100 में जोर के लिखते है, गटा होता है तो 100 में घटा के लिखते है, ये ऍज़ता होगी, तो अगे इसको जब करेंगे तो 50, sorry, 50, 2,50 तिया, कितना होगे देर सो, दो से काटोगे तो 2,5,10, 2,6 बार है, इसको जब करोगे solve, तो 50 तिया, देर सो, और 6,8, 168 रुते, एक्शुल में अब जो उस समान का price हो गया है, वो हो गया 168 रुते, ठीक है, वो 150 खर्च किया था, खर्च करके लाया था, और 800 रुते उस पर लगाया है पैसा, ठीक है, आप कहरा है, अगर उसको फाइदा चाहिए 10% का, आप बताओ मुझे SP क्या होना चाहिए, तो CP लस प्रॉफिट होना चाहिए, ठीक है, तो आप देखो, 168 प्लस, 168 का, 10% यह हो गया, या फिर, मैं यह भी तो कह सकता हूँ, 168 इंटू, मैंने क्या बोला है आपको, कि उस पर प्रॉफिट चाहिए, तो 10% बढ़ा की चाहिए, तो 100 में 10 जोने इतना हो जागा, बताओ, 110 बटे, यहां से यहां कर जाएगा, सही है, आप देखो, इसको 11 से इसको मल्टिप्लाइ करो, तो 118, 88 के 8, बांकी 8, 11, 66, 68, 74 के 4, बांकी 7, 11, 11, 7, 8, तो by 10 है, तो 184.8, ठीक है, अब उसका जो SP1, अगर उसको 10% का मुनाफ़ा चाहिए, उसको उसका 10% दाम बढ़ा की बेचना इसलिए मैंने बोला कि SP ब्रावर CP ब्लस प्रॉफिट का, प्रॉफिट उसको 168 का 10% ब्रावर चाहिए, आप उसको भी अगर निकालोगे, तो भी आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है, तो यहां से भी तेखते जिरो जिरो काटते, यहां हो जाता, आपको 168, प्लस 16.8, तो जब जोर दे तो 184.8, यह आंसर होता, ओके, तो यह आंसर कौन सा हो गया, option number A, तो होप आपको यह question अच्छे से समझ में, आ गया होका, समझ गया ना, तो यह भी चीज़े होते हैं, कोई समान हम लाते हैं, उस पे कुछ पैसे हम खर्च करते हैं, ठीक है, और जो खर्च करत होता है, वही मेरा नया CP हो जाता है, और उस पे फिरम फाइदे की बात करते हैं, क्लियर हो आपको, ठीक है, अब आप याद कीजिए, कि जब मैं पढ़ा रहा थे, जब पहला क्लास आपको पढ़ा थे, तो वहां मैंने यह भी बता है, कि SP प्रावर क्या होता है, CP प्लिस प was sold at profit of 6% while the rest at a loss of 3%. If there was an overall profit of the value of the consignment was, कर रहा है, कोई समान है, मालो मेरे पास 3 book है, ठीक है, उसका बोला 2-3, मतलब 2 book को 6% profit वेचे हैं, और एक जो book को 3% के loss के वेचे हैं, तब कह रहा है कि उसको overall profit कितना हुआ है, 1080 तो बताई, यु कंसानिमेंट अदाम कितना था, अब एक बात मुझे बताओ, ठीक है, आप सोचो के 2-3, हम जब भी percentage में deal करते हैं, आप हमको बताओ, तो 100 रखते हैं, तो आप यहाँ चुकि 2-3 बोल रहा है, 2-3, मतलब 3 में से 2 समान, पहले बेचा, फिर 1 समान बात बेचा, एक्शल में 3 है मेरा multiple, तो 3 के multiple में 100 को को कर लेता ह होना चाहिए, ठीक है, आप देखो, 300, ठीक है, अब इसका 2-3, तो बच गया 1-3, ठीक है, इसका 2-3 मतलब 200, और 1-3 मतलब 100, सही है न, आप देखो, क्या बोला, 2-3 of a consignment was sold at 6% profit, इसको क्या किया, वो 6% मतलब profit पे बेचा, और इसको क्या किया, वो मैनस 3% के loss पे बेचा, आ मेरा actual CP है, फिर उसको अलग-अलग करके हम लिखे हैं, कि 200 में कुछ और चीच को 200 रुपे, 200 का समान को कुछ और धंग से बेचा, और 100 का अलग, लेकिन actual CP अभी भी तो 300 है, हम देखेंगे बाद में total CP क्या होता, total CP मुझे पता है, total CP मुझे 300 पता है, total SP नहीं पता है, अब देखते हैं, अब SP बताओ क्या बनेगा, 200 को 6% के मुझे पेचा, तो 100 पे 6, 6% क्या होता है, कि 100 पे 6 रुपे का फाइदा हुआ, तो 200 पे कितने का फाइदा होगा, या 200 का 6% निकाल लो, या इस तरह समझ लो, कि 100 पे 6 रुपे, 200 पे 6 रुपे का फाइदा हुआ, अब यहा आप मुझे बताओ कि एक्चुल में टोटल स्पी कितना हो गया उसका एक्चुल बेचा किदा सादो नौ और 219 तीस यह समझना आपको ठीक है अब जो पहले जब लाया ठीक है तो तो तीन समय लाया था लेकिन एक्चुल जब उसको प्वाइप खरकेट करके अलग अलग मुनाफिय और घाटे कर बेचा तो एक्चल मुसको कितना रुपे मिला सब कुछ करने के बाद 309 ठीक है लेकिन हां क्या बोला है क्वेश्चन में कि इफ दैर वाजन ओवरॉल प्रॉफिट अब 1080 रुपे तो ओवरॉल प्रॉफिट हमारे हिसाब से प्रॉपे हिसाब लेकिन एक्चल में बोला देख को हीचन में कितने कुर्स देट एसकाय लेकिन हमें तो इन तो इदना है तो 300 का वेल्यू कितना हो जाए यह बताओ मुझे अगर पहुत कि तो दश्वाश्य कि नौ से काटेंगे 9 तो बारतिया 36 और तीन जीडो चिपक जाएगा इसमें जाके तो एक्च्वल में कितना अंसर हो गया option number D समझ माया आपको ठीक है तो आप समझ रहे होंगे question कैसे करना आप बताओ कि अगर हम 2 मानते तीन मानते या कुछ भी 2x 3x मानते तो भी बनने वाला था नहीं जब चीज़ें आ रहे हैं हम समझ रहे हैं सब को percentage में deal करना था तो हम इस बात को समझ लिए कि हमको 2x3 बोला है तो overall total 3 है तो 3 है तो उसको 300 मान लिए 300 माने था हमको समझ रहे है कि 2x3 बोला 200 और बच लिया तो 100 तो जो 200 था उसको 6% के मुना पे बेचे तो 212 में बेचे उसको और 100 को 3% के घाटा पे बेचे तो 790 बिका फिर दोनों को जोड़ लिए 3009 हो गया तो हमारे हिसाब से 300 पे 309 बिका है तो 9 रुपे का फायदा हो लेकिन उसके हिसाब से कितने का फायदा बोल रहा है 180 तो 9 का वैल्यों गर 180 तो 300 का वैल्यों निकाल लेंगे तो वो हमारा 36,000 आजाएगा तो होप आपको यह कुश्चन बड़े अच्छे तरीके से समझ में आया होगा ठीक है तो चलिए अब देखते हैं नेक्स टाइप का कुश्चन किस तरह का आ सकता है आप देख रहे होंगे मैं हर तरह के कुश्चन ले रहा हूँ और हर एक तरह के को अच्छे से बता रहा हूँ ताकि आपको समझने में दिक्कत ना आए और किसी भी चीज में ज्यादा वह फर्मूला वगर लगाने की जरत है ही नहीं हम आपको बताएंगे ऐसा ही मैथट जिससे कि आपके लिए चीज़ें क्या हो जाएंगे आशान हो जाएंगे क्लियर तो चलें अब नेक्स्ट कि तरह ओके तो यह रहा आपका देक्स्ट अब इसमें यूजिज़ क्या होगा पहले हम कुश्चन समझा जीते हैं आपको ठीक है तो अब आपको हम बताएंगे इसमें क्या यूज़ होगा अगर आप देखोगे किता profit earned after selling एन आर्टिकल 625 मान लोग कोई समान 625 में बेच दिए तो जो profit हुआ है profit same है loss के incurred after selling का आर्टिकल 435 में जब किसी समान 625 में बेचते हैं तो उस पर जो profit होता है और loss होता है जो 435 पे तो दोनों same है लेकिं यहाँ पे CP भी same है आप समझेगा अब मैं आपको दो चीज़े यहाँ देलाना चाहता हूँ अगर आपको याद है तो छीक है आप बताव मुझे मैं आपको बताया था कि SP बरावर होता है CP प्लस profit तब तब प्रावर क्या हो जाएगा SP मैनस CP कोई दिकत नहीं ठीक है और SP परावर आप जानते हो CP मैनस loss लोस परावर क्या हो जाएगा CP मैनस SP आप हमको दोनों बार में SP पता है जब प्राविट हुआ है तो 625 है जब लोस हुआ है तो SP मेरा कुछ और है 435 है CP तो दोने दें सेम है क्योंकि सेम समान सेम रुपे में खरी देंगे तो कंडिशनल लगाने प्राविट हुआ है तो हम इसको लिखते हैं चुक्कि आपको बोला कि profit और लोस दोनों बरावर है तो पहले खिसाब से बताओ क्या होगा SP कितना हो गय सब्सक्राइब आपको यह CP इधर आजाएगा तो इधर आजाएगा तो एक CP यहां था और दूसा CP आएगा तो कितना हो जाएगा यह वाला CP इधर जाएगा तो एक CP, एक CP, टू CP और 435 इधर आजाएगा 625 प्लस 425 दोनों जोर दो तो 35, 25, 60, 6, 4, 10, 60, इन हो गया 3, 2, 5, 6 और 6, 4, 10, 2 CP हो गया तो CP आपको कितना आगया बताएगा 2 से काटना परेगा 2 पच्छे 10, 200, तो 530 कहीं आप्शन है कहीं पर, option number B, समझना है आपको, देख लिए अब आपको इस बात को समझना है कि जब भी profit और loss की चिक्र करेगा तो उसमें हमको इसी तरह से चीजों को सम देर हुआ, तो ऐसा ही question हमें एक और बनाएंगे, ताकि हमको अच्छे से यह चीजे समझ में दिमाग में बैट जाए, चली अब देखते हैं, यह next question, आप इसको pause करके बनाएगा, समझ गए, लेकिन फिर भी मैं तब तक आपको बनागे दिखाता हूं, ठीक है, same question है, बस त पर फिर 50% निकाल लेना, ठीक है, देखते हैं, अब बताओ, profit बराबर loss हो गया, ठीक है, profit, profit बराबर क्या होता है, बताए, SP मैनस CP होता है, SP मैनस CP, 650 मैनस CP होता है, loss बराबर क्या होता है, CP मैनस SP तो 400, कोई problem नहीं न, आप देखो, यह CP इधर आएगा, इधर हो जाएगा, अब बताओ, मुझे 2 CP कितना हो जाएगा, तो 6 हो गया, 507, 64, 10, तो अब बताओ, CP कितना हो गया, CP हो गया, दो बच्चे 10, और 38 तुनी, 56, 538, लेकिन आपको बताओ, आंसर में क्या बोला है, 50% CP का, तो CP का 50% तो एक बटे दो, तो CP कितना हो गया, 538 का एक बटे, दो, ये तो कट रहा है भई, सही बनाया है न, 650 और 406, 410, 50, 20, 76, एक दम सही है, 2 CP तो दो से काट, दो पच्चे 10, दो ती अच्छे, दो ती सोले, 538, CP में आगा, उसका 50% हो रहा है, 538 का 50%, तो तो दो दनाचा, दो शक बार, दो नमा, 18, अच्छा, अच्छा, यहां देख रहो क्या बोल रहा है, समझ रहे होँँ हैं, यहां क्या बोला है, Find the half of the 50% of the cost price, जैंने, cost price का 50% का भी half, तो cost price का 50% मतलब भी होता है, एक बटे 2, इसका half का half चाहिए, तो एक बटे 2 से और एक पर मल्लिपलाई आपको करना परेगा, समझे है, देखिए, क्वेश्चन में ही छिपा हुआ था ठीक है तो देखते हैं इसको आधा करें क्या हो जाएगा दो एक आई दो दो तिया शे दो चोंके आट दो पच्छे दस एक सच चोंतिस पॉइंट पांच कहा है ऑप्सन नमबर ए तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा ऑप्सन नमबर ए त सब्सक्राइब तो इसी प्राइब क्लास आगले क्लास में आपको नए ढंका और भी क्वेश्चन लिखे आएगी उसको भी समझेंगे तो इस बात को आप दिना रखो कि प्रॉफिट और लॉस होता क्या है प्रॉफिट होता है मतलब जब सीपी में हम प्रॉफिट जोड़ तो इस और भी अच्छे पॉष्चन लाओँगा अच्छे आख अचे पंशे कशेट के सब्सक्राइब व लोगा तो आप लोग प्लीज आपणार कोई वीश चैप्टेर नए अगर प्रॉइए प्रॉफिट में भाटल्में ता आप मुझे कमेंट में बताई है कुछ भी ब प्रियास किया है अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं जितना भी चटर पढ़ाया हूं अगर उतना भी कर लेते हैं तो आप गैरंटी है कि आप अपने परेगा कुछ बचा हुआ है अभी होने वाले हैं आप जरूर उन सब को पढ़िए आपको बहुत फायदा मिलेगा हम मिलते हैं आप से सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए आप लोग सभी स्वस्त्र रहिए मस्त्र रहिए बाइबाए